जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, JHARKHAND IQ में स्वागत करता हूं। आज जेपीएससी का कुछ अपडेट निकल के आई है जो आयोग द्वारा यहां पे इसको आउट किया है कि जो seventh JPSC, seventh to tenth JPSC जो था, इसका एग्ज़ाम कंडक्ट हो जाने के बाद आयोग इस पे पूरी तत्पर है कि इसे जल्द से रिज़ल्ट इसका आउट कर दें। और ऐसी स्थिति में जब आयोग इसको जल्द से रिज़ल्ट देने की स्थिति में भी है, तो यहाँ पे देखा जा रहा है कि जो OMR SHEET में है उसमें कुछ प्रॉब्लम है जो कि आयोग को इसको सामना करना पड़ रहा है। क्योंकि आयोग का समस्या ये है कि कुछ OMR SHEET का प्रॉब्लम जो invigilator द्वारा कुछ है समस्या, वो निक-, अपडेट निकल के आई है। हम लोग आगे देखते हैं इसका, जिसके कारण से आयोग जो है सो ये जानकारी दी है कि लेट होने का ये संभावना है। क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कि 30 अक्टूबर को ही जब मैं वीडियो सेट कर रहा हूँ, इसी डेट को ही रिजल्ट देने की प्रस्तावित कुछ आंशिक किया गया था। लेकिन देखते हैं कि आयोग द्वारा क्या ये अपडेट निकल के आया है। इससे पहले कि यदि अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ JHARKHAND IQ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि ऐसे हर पल के अपडेट आपको मिल पाए। चलिए चलते हैं हम लोग नोटिस क्या निकल के आया वहाँ पे देखते हैं। देखिए यहाँ पे साफ लिखा हुआ है नोटिस में कि जो झारखंड जेपीएससी का अपडेट है, ये बोला गया कि आज की सूचना के अनुसार ये जानकारी मिली है कि कंप्यूटर द्वारा जो OMR SHEET है, OMR SHEET का कॉपी जो है वो रीड नहीं कर पा रहा है और वो रिजेक्ट कर दे रहा है, ज़्यादातर संख्या में रिजेक्ट कर दे रहा है। इसका कारण क्या है, तो एग्ज़ाम हॉल में जो invigilator थे, जो कैंडिडेट के गाइडलाइन करते थे, जो थंबनेल वगैरह सिग्नेचर वगैरह करते थे, उसकी प्रशिक्षण जो है पूरी तरह से नहीं हो पाने के कारण से कहाँ क्या सिग्नेचर करना है, थंब क्या कैसे लगवाना था, और इस तरह से invigilator की कुछ कमियाँ हर एक OMR SHEET में कुछ एक लोग जहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर है वहाँ पे ऐसे देखने को मिला है, जिसके कारण से OMR SHEET ज़्यादा मात्रा में कंप्यूटर द्वारा रिजेक्ट किया जा रहा है। तो आयोग ने इस पे जो है तो तत्पर है कि ज़्यादातर इसको रिजेक्ट से बचने के लिए मैन पावर का इस्तेमाल करके जो भी इसमें कमियां हैं, इन्विजिलेटर्स का सिग्नेचर्स या फिर थंब वगैरह का प्रॉब्लम, जो भी कमियां हैं वो आयोग द्वारा मैन पावर का इस्तेमाल करके इस सारे समस्याओं को दुरुस्त कर रही है ताकि यह मामला कोर्ट में ना आ जाए। क्योंकि यदि इस तरह से मामला हो, कैंडिडेट सही था और उसका जो है कॉपी रिजेक्ट कर दिया जाता है तो मामला फिर कोर्ट में चल जाता है। इस कारण से कोर्ट में मामला ना जाए, इससे बचने के लिए आयोग थोड़ी लेट ही करे और इस चीज़ को वो प्रस्तावित किया है कि हमारे द्वारा कुछ समय लगेगा, लेकिन जो है जेपीएससी का रिजल्ट में एकदम दुरुस्त तरीके से लेकर के हम लोग आएंगे, किसी तरह से कोई भी गड़बड़ी इसमें नहीं देखने को मिलेगा। जो भी गड़बड़ी अभी देखने को मिल रहा है वो है invigilator की कमियां, जो कि इस पे भी आयोग जो है सो तत्पर है और इसे सुचारू ढंग से मतलब अच्छे तरीके से जो है इसे रिज़ल्ट को वेरीफाई करके और इसे आउट करने का समय लिया गया है। और आयोग इसको जानकारी दे करके अच्छी काम की, क्योंकि कुछ कैंडिडेट्स का इस तरह से रिजेक्ट हो जाना बहुत सारे कैंडिडेट के लिए एक कैरियर की बात थी, तो इस तरह से रिजेक्ट हो जाएगा तो वो लोग कोर्ट पहुंच सकता था और इस तरह से रिजल्ट बराबर pending की ओर जाता है। इस कारण से इससे बचने के लिए आयोग ने थोड़ी समय मांगी हुई है और इसका हो सके एक से दो दिन और भी टाइम एक्सटेंड कर सकती है। उम्मीद है आप इसको नोटिस समझ पाए होंगे और वीडियो को भी लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और दोस्तों के साथ भी ऐसे चैनल का लिंक जो है आप शेयर कर पाएंगे ताकि वो भी उन्हें भी जानकारी मिल पाए। धन्यवाद।